तो देखिए यह कितना खुबसूरत प्लांट है और यह मैंने जो है कटिंग से ग्रो किया हुआ है और इसको भी दो साल भी नहीं हुए लगाई है और प्लांट ऐसा लगता है कि काफी साल पुराना है तो इसी का experience मैं आप से शेयर करूंगी और इसका नाम भी पहले मुझे न जो है यह मैंने पांच साल पहले बनाया था और देखिए इसका रही हालत कैसी हो गई थी बंदर ने तोड़ डाले था और भी मैं ने के पार्टा कर देए तो देगे बात करते हैं इसलोड शतितर। अब तक अब लगाया जब र सक्ष़ते हैं तक पांच चाहर पिती थी तब भुश्याना गभिक ऩहारा है टल्ग भी यह फूर भी मेलिंब गलj तबी का लोग से ये कफी दिन तक मुर्जाया है दिकाई रही है और फिर इसमें जड़े बनने लगी दिर दे और ये दो साल का भी नहीं हुआ है और ऐसा लग रहा है कि काफी पुराना है तो इसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से हुई है और जो नीचे की पत्या ज्याद़ नीचे हो जाती है औ टीप ब्राउन होने लगती है ज़ाए पुरानी सी पत्ति हो जाती है और पत्ति रेगुलर निकालता रहता है यह नहीं कि इसकी ब्रोफ रुख रुख जाती है तो देखिए मैंने इसकी मिट्टी निकाल दीए है भी मुझे 10-15 मिनिट लगे देखिए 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 इस बीचने से इसमें से पानी इसा निकलता है और मैंने इसकी मिट्टी जो है निकाली है प्लांट की बोट मुझे को 10-15 मिनिट लगे इसकी मिट्टी निकालने में क्योंकि यह कीचने से नहीं निकल रहता है तो देखिए किस तरीके से पानी है सभी जड़ों में इस तरीके से जडों पर पानी की तो खास जर्रत होती है और देखो कितने दिन तक भी अगर जो एक मैना तक भी इसको पानी नहीं देते तब भी एप्लांट वैसा का वैसा ही रहता है तो इस तरह के प्लांट जो है होने भी चाहिए क्योंकि बंद्रों से मैं बहुत ज़्यादे तंग आ ग जो रखना पढ़ेगा मुझे तो अपने गार्डन में क्योंकि सारे प्लांट वरना खतम हो जाएंगे बंदर जो एक खा जाता है तो देखिए इसके जो टिप ब्राउन हो रही है ये प्लांट बाइने पत्ति अथा चाहर जाती है उनकी टिप ऐसी हो जाती है और वह थोड़ पास निकले तो छुप जाएंगी है तो पुरानी पत्या थोड़ी सूख जाती है इनकी टिप लगती है कि चुप जाएंगी तब इसकी निकाल देना चाहिए निकाल देना चाहिए प्लांटर देख रहे हैं उसमें आज इसको सिफ्ट कर देती हूं क्योंकि जिस प्लांटर में लगा इसकी गहराई ज्यादे नहीं है और उसकी गहराई ठीक ठाक है वह भी बंदर ने तोड़ दिया बहुत ज्यादा आतंक बचा के रखा है बंदरों ने विडियो भी शेयर कर करके इसे यह उन्यक्त निकाल लिए और इसको कोई फरक नहीं पड़ेगा इस तरीके से तोड़ने से इसकी जड़े तो प्याएंगी तो कुछ नहीं पड़ेगा इस प्लांटर क्योंकि इसकी कटिंगी इतना एजईली लग ज़गे थी कि बीना जड़के यह आसानी से ना म मैं थोड़ी मिट्टी डाल दूंगी और देखिए थोड़ी मिट्टी मैं इसमें डाल दी है मिट्टी बहुत अच्छी है यह और इसको मैं यहां पर रख दिया है बंदर आएगा दिवार पे जब चड़ेगा ना तो मैं सोचती हूँ कि अब उसको फूल ना दिखाई दे हैं छुंगा ताहिएं दे बहुत कि मैं ने चाहर मिनल सब्यां है तो देखेल्ब लुद्स के सबसक्राइब कर तो देखिए लेकिंड़ ऐसे बेता हैं से चाहल दुक होता है और इसके सेब्सक्तपी वगर तोड़ दी ति तो बाय किदा बी प्लान्स को भी तो चलिए थैंक्स वर वाचिंग मिलते है नेक्स्ट वीडियो में बाई